खलारी के सभी साठ बूथों पर शांतिपूर्ण तरीके से हुआ मतदान, साठ प्रतिशत पड़े वोट। खलारी कोयलांचल में लोकतंत्र के महापर्व लोकसभा चुनाव का छठे चरण का मतदान क्षेत्र में शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न हुई। कड़ी धूप और उमस भरी गर्मी में भी वोटरों में काफी उत्साह देखा गया। मतदाता सभी बूथों पर कतार में खड़े होकर अपने अपने मत का प्रयोग किया। खलारी प्रखंड में साठ बूथ बनाए गए थे। लोकतंत्र के इस महापर्व का हिस्सा लेते लोग अपनी घर से सुबह होते ही मतदान केंद्र पहुंचने लगे। दिव्यांगों के लिए भी सभी जगहों पर व्हीलचेयर की व्यवस्था की गई थी। चलने फिरने से लाचार डकरा निवासी पंचानवे वर्षीय कामेश्वर सिंह ने मतदान किया। वहीं दोनों पैर से अपाहिज तेईस वर्षीय इकबाल नामक युवक वोट डालने पहुंचे। प्रशासन द्वारा शांतिपूर्ण चुनाव कराने को लेकर सभी बूथों में सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए थे। वहीं सशस्त्र बल के जवान पूरे इलाके के पेट्रोलिंग करते देखे गए। डकरा में यहां बनाए गए थे मतदान केंद्र। डकरा इलाके में कुल चौदह बूथ बनाए गए थे। इनमें डकरा पीओ ऑफिस में तीन मतदान केंद्र, ऑफिसर क्लब केडीएच तीन, सेल्स ऑफिस दो, उड़ीसा उड़िया स्कूल मोहन नगर में दो, राजकीय मध्य विद्यालय में दो, दुर्गा मंडप श्रमिक क्लब में दो मतदान बनाए गए थे। ranchi खलारी से पवन गुप्ता की रिपोर्ट।
कब से वोटिंग कर रहे हैं?
वोटिंग जब से हम लोग को वोटिंग का अधिकार मिला तब से कर रहे हैं, कब से कर रहे हैं, लेकिन लेकिन आज तक एक भी एक भी मतदान नहीं छोड़े।
वोट अच्छा, नहीं छोड़े हैं। कहा जाता है कि वोट देने से राष्ट्र का निर्माण होता है, बदलाव आता है। क्या क्या बदलाव देखें तब से आप?
देखिए, बदलाव का बात ऐसा है ना कि जो आदमी अगर वोट नहीं देता है ना, उसको किसी सरकार पर, किसी भी संस्थान पर ये बोलने का अधिकार नहीं है कि ये सरकार ये नहीं किया, ये संस्थान ये नहीं किया है। हमारी कुछ अपेक्षाएं होती है जो हम वोट दे के किसी पार्टी को जिताते हैं, उसको अपने व्यक्त कर सकते हैं, और अगर हम अपेक्षा व्यक्त नहीं करेंगे तो कैसे हम लोग कर सकते हैं। इसलिए मतदान बहुत जरूरी है, मतदान सबको करना चाहिए। आप किसी भी पार्टी में कीजिए, जिस जिस जिसके जिसमें आपकी रुचि हो उसमें दीजिए वोट, लेकिन वोट देना चाहिए।
तो वोट की ताकत बदलाव में क्या देख रहे हैं आप?
बिल्कुल देख रहे हैं, आज देश देखिए कहाँ बदल रहा है। आप घूमिए पूरे देश में, समझ में आ जाएगा। हम लोग तो पूरा देश घूम रहे हैं, देख रहे हैं, हर जगह बदलाव नजर आ रहा है। अब बदलाव आपको खुद अनुभव करना पड़ेगा, बोलने से नहीं होता है। बोलने से किसी को समझ में नहीं आया कि बदलाव हो रहा है। आप खुद अनुभव कीजिए क्या बदलाव हो रहा है।
बहुत जमाना से कर रहे हैं, बहुत जमाना।
हैं? कितना उम्र हो गया होगा?
उम्र साठ से ऊपर हो गया।
बदलाव दिख रहा है कुछ वोट करने का? है?
हाँ देखा।
देश में कुछ बदलाव दिखा?
हाँ बहुत देखा।
क्या क्या?
क्या बोले, मोदी जी तो बहुत किए।
हम्म किए। चलिए, वोट ताकत होती है और आप देख रहे हैं कि विकलांग होकर ही मतदान करने आए हैं। क्या मतलब कुछ बदलाव जब से आप वोट दे रहे हैं कुछ बदलाव दिख रहा है क्या?
हम्म बदलाव है।
बदलाव है और क्या चाहते हैं आप लोग राष्ट्र निर्माण के लिए?
जी।
कुछ तो सोच होगा जो वोट कर रहे हैं।
देखिए, मत अधिकार जो है ये आम जनता का अधिकार है, ये एक मौलिक अधिकार है, इसको किसी को भी नहीं मतलब लापरवाह करके उसको नज़रअंदाज करना चाहिए, हर किसी को देना चाहिए। मैं विकलांग हूँ, फिर भी मत अधिकार कर रहा हूँ अपने देश के विकास हेतु।
है। सारे लोग सारे लाइन ऑर्डर की व्यवस्था टाइट है, किसी तरह का कोई आ, मतलब कि कोई परेशानी नहीं है।
कहीं कहीं से कोई ऐसा रिपोर्ट नहीं
नहीं, अभी तरह इस तरह का कोई सारे जगह शांति।
हो गया बस।
तीन सौ पैंसठ दिन आपके साथ। अपडेट खबरों को देखने के लिए देखते रहें खबर तीन सौ पैंसठ न्यूज। साथ ही लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।